Welcome to my YouTube channel Accounts Admire. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर हमने कोई ज़मीन खरीदी है और उस ज़मीन को हम हेक्टेयर में कैसे बदलेंगे। तो टाइम को ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो देखिए, अगर हमने कोई ज़मीन खरीदी है और उसकी माप हम हेक्टेयर में करना चाहते हैं तो किस तरीके से करेंगे। तो यहां पर आपको सबसे पहले इस हेक्टेयर का यूनिट कन्वर्टर समझना पड़ेगा कि हेक्टेयर का यूनिट कन्वर्टर क्या होता है। ठीक, तो यहां पर हम लिख लेते हैं एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होते हैं? दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। ठीक, तो यहां पर हम फुट की कैलकुलेशन भी समझ लेते हैं, हेक्टेयर में फुट की कैलकुलेशन क्या है। तो यहां पर हम लिख लेते हैं सबसे पहले, तो देखिए एक मीटर में, एक मीटर में आपके कितने फीट होते हैं। तो देखिए एक मीटर में हमारे तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ फुट होते हैं। ठीक, एक मीटर में कितने फीट होते हैं? तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ फुट। ठीक, इसलिए एक वर्ग मीटर में, एक वर्ग मीटर में हमारे कितने फुट बनेंगे? हमें क्या करना है, इसी डिजिट का मल्टीप्लाई सेम डिजिट से कर देना है। मतलब तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ का गुणा करना है तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ से। ठीक, तो ये किसमें चेंज हो जाएगा? वर्ग फुट में। ठीक, इसका मतलब हम इसका गुणा कर देते हैं। तो जब हम इस संख्या का सेम संख्या से गुणा करते हैं तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है दस दशमलव सात छह तीन छह वर्ग फुट। ठीक, अच्छा यहां पर अब आपको समझना पड़ेगा, हमने एक वर्ग मीटर का निकाल लिया। ठीक, अब हमें निकालना है दस हजार वर्ग मीटर का, मतलब एक हेक्टेयर का। ठीक है, तो यहां पर हम लिख लेते हैं, इसलिए दस हजार वर्ग मीटर में यानी कि एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने वर्ग फीट बनेंगे, हमें क्या करना पड़ेगा, दस दशमलव सात छह तीन छह का गुणा करना पड़ेगा किससे, दस हजार से। यहां पर हम गुणा कर देते हैं दस हजार से। ठीक है, नीचे एक लगा लेते हैं। अच्छा, एक हमने नीचे लगा लिया संख्या के नीचे, दशमलव के चिन्ह को हटाते हैं, एक दो तीन चार, दशमलव के बाद कितने अंक है, चार, तो हम चार जीरो बढ़ा लेते हैं। ठीक, इन चार जीरो से चार जीरो को उड़ा देते हैं। ठीक है, तो यहां पर हमारी संख्या बन के आती है दस छिहत्तर छत्तीस। इसका मतलब दस हजार वर्ग मीटर मींस एक हेक्टेयर में हमारे कितने वर्ग फीट बनेंगे, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फुट।
ये वर्क फुट बनेंगे हमारे एक हेक्टेयर में। ठीक, अच्छा, एक हेक्टेयर में हमें मीटर की माप पता चल गई, वर्ग मीटर की। एक हेक्टेयर में हमें वर्ग फुट की माप पता चल गई। अब हम पता करते हैं कि एक हेक्टेयर में हमारे कितने डिसमिल होते हैं। ठीक, तो देखिए यहां पर आपको समझना पड़ेगा, एक डिसमिल जो हमारी एक डिसमिल जमीन होती है उसमें कितने वर्ग फीट होते हैं। तो देखिए एक डिसमिल जमीन में 435.6 वर्ग फीट जमीन होती है। ठीक, एक डिसमिल जमीन में कितनी जमीन होती है? 435.6 वर्ग फीट होते हैं। ठीक, तो यहां पर हम लिख लेते हैं, इसलिए एक हेक्टेयर में कितने डिसमिल होंगे, हमें क्या करना है, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फीट का, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फीट का डिवाइड करना है किससे, 435.6 से। ठीक है, 435.6 से हम डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि एक हेक्टेयर जमीन में कितने डिसमिल होते हैं। ठीक, तो यहां पर हम लिख लेते हैं एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का डिवाइड करना है 435.6 से, तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है दो सौ सैंतालीस दशमलव जीरो नौ। तो यहां पर लिख लेते हैं दो सौ सैंतालीस दशमलव जीरो नौ, ये क्या आया है, डिसमिल। इसका मतलब हुआ एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने डिसमिल बनेंगे, दो सौ सैंतालीस दशमलव जीरो नौ डिसमिल। ठीक, अच्छा अब बारी आती है कि एक हेक्टेयर जमीन में कितने एकड़ होते हैं। तो चलिए अब हम लिख लेते हैं एक एकड़ जमीन में हमारे कितने वर्ग फीट होते हैं। तो देखिए एक एकड़ जमीन में हमारे वर्ग फीट निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक डिसमिल में हमारे कितने वर्ग फीट होते हैं, 435.6। आपको क्या करना है, सेम डिजिट का मल्टीप्लाई कर देना है 100 से। ठीक है, तो हम यहां पर लिख लेंगे एक एकड़ जमीन में कितने वर्ग फीट बने, जब आप इस डिजिट में 100 का मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, तैतालीस हजार पांच सौ साठ वर्ग फुट। ठीक, इसलिए एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर जमीन में कितने आपके एकड़ बनेंगे, तो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का भाग करना पड़ेगा किससे, तैतालीस हजार पांच सौ साठ से।
तैतालीस हजार पाँच सौ साठ से। आपको पता चल जाएगी कि एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने एकड़ बनेंगे। डिवाइड कर लेते हैं, तो यहां पर हम डिवाइड कर लेते हैं एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का किससे, तैतालीस हजार पाँच सौ साठ से। तो हमारा आंसर आ जाता है दो दशमलव चार सात एकड़। इसका मतलब ये हुआ एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने एकड़ होते हैं, दो दशमलव चार सात एकड़। ठीक, तो यहां पर अब हमने पता लगा लिया कि एक हेक्टेयर जमीन में वर्ग मीटर कितने होते हैं, ठीक, वर्ग फीट कितने होते हैं, ठीक है, कितने डिसमिल होते हैं और कितने एकड़ होते हैं। एक हेक्टेयर जमीन में हमारे वर्ग मीटर कितने होते हैं, दस हजार वर्ग मीटर। ठीक, एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने वर्ग फीट होते हैं, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फीट। एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने डिसमिल होते हैं, दो सौ सैंतालीस दशमलव जीरो नौ डिसमिल। और एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने एकड़ होते हैं, दो दशमलव चार सात एकड़। और अगर आप पूछेंगे कि एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने बीघा होते हैं, तो यहां पर आपको समझना पड़ेगा कि एक हेक्टेयर जमीन में हमारे तीन दशमलव नौ आठ बीघा होते हैं। ठीक, एक हेक्टेयर जमीन में हमारे कितने बीघा होते हैं, तीन दशमलव नौ आठ बीघा होते हैं। ठीक, तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि हमारी जमीन की एक हेक्टेयर जमीन की कितनी लंबाई चौड़ाई हो सकती है। ठीक, तो देखिए अगर हमारी जमीन वर्गाकार है, अगर हमारी जमीन वर्गाकार है और वो जमीन है हमारी एक हेक्टेयर, ये जमीन कितनी है हमारी, एक हेक्टेयर, हमारी जमीन एक हेक्टेयर है और ये कैसी है, वर्गाकार है, तब इसकी प्रत्येक भुजा की माप कितनी होगी, कैसे निकालेंगे। तो यहां पर हम वर्गाकार क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा लेंगे। तो यहां पर हम लिख लेते हैं वर्गाकार जमीन का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा की घात दो। ठीक, अच्छा वर्गाकार जमीन का क्षेत्रफल, क्योंकि एक हेक्टेयर बराबर कितने वर्ग मीटर होते हैं, दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होते हैं, दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। तो क्षेत्रफल तो हमको पता है कि एक हेक्टेयर जमीन है, तो यहां पर क्षेत्रफल की जगह हम क्षेत्रफल रख देंगे, यानी कि दस हजार वर्ग मीटर। यहां पर लिख लेंगे भुजा की घात दो। तो यहां पर हम लिख लेते हैं भुजा बराबर दस हजार लिखा, भुजा की घात दो है ना, तो यहां पर घात दो को हम हटा देते हैं। इसको जब हम पक्षांतर करेंगे, मींस प्लेस चेंज करेंगे, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वर्गमूल में। इसका मतलब भुजा बराबर क्या आएगा, जब हम दस हजार का वर्गमूल करते हैं तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है सौ मीटर। इसका मतलब यह हुआ कि जो ये एक हेक्टेयर जमीन है, इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी, सौ मीटर। ये यहां से भी सौ मीटर होगी, ये यहां से भी सौ मीटर होगी, यहां से भी और यहां से भी। जब हमारे पास एक हेक्टेयर जमीन है और हमारी जमीन कैसी है, वर्गाकार है, ठीक, तब हमारी प्रत्येक भुजा की माप कितनी आएगी, सौ मीटर। ठीक, अगर हमारी जमीन वर्गाकार ना होकर आयताकार हुई तो हमारी जमीन आयताकार है, ठीक, और इस जमीन की जो चौड़ाई है वो है अस्सी मीटर। कितनी है, अस्सी मीटर है एक तरफ से, यहां से भी अस्सी है, यहां से भी अस्सी है। ठीक, आपको लंबाई निकालनी है, लंबाई कितनी होगी, कैसे निकालेंगे, तो यहां पर हम लिख लेते हैं। इस बार हमें लिखना पड़ेगा आयताकार जमीन का क्षेत्रफल। और आयताकार जमीन का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणित चौड़ाई। क्योंकि ये एक हेक्टेयर जमीन है तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा, इसका क्षेत्रफल होगा दस हजार वर्ग मीटर। ठीक है, लंबाई हमको निकालनी है, चौड़ाई हमको दे रखी है, कितनी है, अस्सी मीटर, अस्सी मीटर लिख लिया। ठीक, तो लंबाई कैसे निकालेंगे, लंबाई बराबर दस हजार में हम भाग लगाएंगे किससे, अस्सी से। ठीक है, जीरो से जीरो को काट देते हैं तो यहां पर हमारे प्लॉट की लंबाई आ जाती है। हमें क्या करना पड़ेगा, एक हजार में भाग लगाना पड़ेगा किससे, आठ से। तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है एक सौ पच्चीस मीटर। इसका मतलब इस एक हेक्टेयर जो ये प्लॉट है, जमीन है, अगर इसकी चौड़ाई अस्सी मीटर है तो इसकी लंबाई कितनी होगी, एक सौ पच्चीस मीटर। अच्छा, यहां पर अस्सी की जगह सौ भी तो हो सकता है। ठीक है, यहां पर अस्सी की जगह सौ, सौ हुआ तो खैर वो जमीन चौकोर हो जाएगी, सौ होगा तो चौकोर हो जाएगी। अस्सी की जगह तीन सौ भी हो सकता है, एक सौ बीस भी हो सकता है, एक सौ तीस भी हो सकता है। ठीक है, जितनी आपको एक तरफ की चौड़ाई या लंबाई दे रखी है, आपको क्या करना है, उस क्षेत्रफल से लंबाई या चौड़ाई का भाग लगा देना है, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक, अच्छा, जब हमारी जमीन चौकोर या आयताकार होकर भी केस में है, मीटर में ना होके फिट में दे रखी है, तब आप क्या करेंगे? क्योंकि यहां पर हमारा जो क्षेत्रफल है वो दस हजार वर्ग मीटर है, ठीक। अगर मान लीजिए हमारा प्लॉट कुछ इस तरीके से है, ठीक है, ये एक हेक्टेयर जमीन है, कितनी? एक हेक्टेयर जमीन है, ठीक। अच्छा, इसकी जो लंबाई है ना वो है 500 फुट, कितनी है? 500 फुट, यहां से भी, और 500 फुट है ये यहां से भी। और आपको इसकी क्या निकालनी है? चौड़ाई निकालनी है। कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला वही लगेगा, आयताकार जमीन का क्षेत्रफल लंबाई गुणित चौड़ाई, ठीक। इधर लिख लेंगे आयताकार जमीन का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई, ठीक। अच्छा, क्षेत्रफल, इस बार जो क्षेत्रफल है हमें यहां पर मीटर में, वर्ग मीटर में नहीं लिखना पड़ेगा, इस बार जो हमें क्षेत्रफल लिखना पड़ेगा वो लिखना पड़ेगा वर्ग फिट में। क्यों? क्योंकि हमें जो लेंथ दे रखी है वो फिट में दे रखी है, आप वर्ग मीटर में नहीं रख सकते। जो क्षेत्रफल है वो किसमें रखना पड़ेगा? वर्ग फिट में। और एक हेक्टेयर में कितने वर्ग फिट होते हैं? जस्ट अभी मैंने बताया एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फीट, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस वर्ग फीट, ठीक। अच्छा, लंबाई हमको दे रखी है 500 फुट, लंबाई की जगह लंबाई, चौड़ाई निकालनी है प्लॉट की, तो यहां पर हम लिख लेते हैं प्लॉट की चौड़ाई बराबर एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का भाग लगा देंगे किससे? 500 से। तो यहां पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, एक लाख सात हजार छह सौ छत्तीस का भाग लगाते हैं 500 से, तो हमारा आंसर आ जाता है दो सौ पंद्रह दशमलव दो सात दो, दो सौ पंद्रह दशमलव दो सात दो फुट में आएगा ये, क्योंकि जब लंबाई फुट में है तो चौड़ाई भी फुट में आएगी, और दोनों जब हम लंबाई चौड़ाई के फिट का गुणा करेंगे तो वो हमारा क्षेत्रफल आएगा, वो किसमें आ जाएगा? वर्ग फिट में आ जाएगा। तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम जमीन को हेक्टेयर में कैसे बदलते हैं। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you.